रक्त दोश के कारण त्वचा रोग, सुराशिश, एक्जीमा, खाजखुजली, शीत पित, कुष्ठ रोग और त्वचा में संक्रमन आदी कुछ ऐसी बिमारियां हैं जो की जानलेवा तो नहीं हैं लेकिन इनसे प्रभावित व्यक्ति का पूरा, सामाजिक, पारिवारिक, व्यक्ति का जीवन प्रभावित होता है और कई बार लगातार उपेक्षा वत्तिरसकार के कारण व्यक्ति हीन भावना का शिकार हो जाता है वैसे तो ये सभी तवचा रोग से ही सम्बंधित बिमारियां हैं लेकिन हर रोग के कारण भिन्न है इनमें कुछ रोग वन्शानुगत होते हैं वह कुछ जन्मजात तो कुछ खान-पान, रहन-सहन वह चोट आधी के कारण होते हैं सुराशिश में तवचा पर छिलकेदार लाल पपड़ियां पड़ जाती हैं जो की धीरे-धीरे पूरे शरीर में फैल जाता है वर्दमान में लग-भग एक प्रतिशत लोग इससे प्रभावित हैं ये सिर के बालों के नीचे हाथ की हथेलियों, पाउं के तलवों, कोहनी, घुटनों, पीट पर अधिक होता है शीत-पित ये ऐसी बिमारी है जिससे आज समाज का बड़ा वर्ग प्रभावित है इसके लक्षणों को देखें तो शरीर पर खुशली के साथ ही लाल चकत्ते बन जाते हैं और बाद में इसमें जलन वपीड़ा होती है सामानी तोर पर इसे पित्ती उचलना भी कहा जाता है ये शरीर में पित्त के अधिकता होने पर रक्त की उष्णता के कारण होती है खाने में मिर्च मसाले घी तेल से बने खाद्य के सेवन फास्ट फूड वो चाइनीज फूड के सेवन से अधिक होती है बार बार शीत पित्त होने पर बुखार वो उल्टी होने की शिकायत होती है गुष्ठ रोख से प्रभावित व्यक्ति को आज भी कई बार तिरसकार वो उपेक्षा का सामना करना पड़ता है इसमें व्यक्ति के शरीर पर सफेज चकत्ते पड़ जाते हैं जोकी धीरे धीरे पूरे शरीर पर फैल जाता है ये एक संक्रामक रोख है वैसकों की तुल्ला में बच्चों में इसके होने की संभावना अधिक होती है इसके कारणों पर गौर करें तो बंशानुगत रूप से इसके होने की संभावना प्रबल होती है वहीं अस्वच्छता, वातावरन और खानपान भी बड़ा कारण है वर्तमान की इनी परिशानियों को देखते हुए आज के अंक में आचार बालकृष्ण जी महराज आपको ऐसे अनेकों आयूरवेदिक जड़ी बूटियों एवं घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे जिस दित त्वचा रोग, सुरायसिष, एक्जीमा, खाज खुजले, शीत पित, कुष्ठ रोग और त्वचा में संक्रमन आदी रोगों से मुक्ति पाई जा सकती है जड़ी बूटि के जानकारी के संदर्व में अब हम चर्चा करने जा रहे हैं एक और आउशदिय पौधे का यहाँ पेड़ है जिसको हम बोलते हैं मेहंदी हमारी मातों बहनों में जो परहंपरा है मेहंदी लगाने की मेहंदिया प्रतीक है सुहागिनों की मेहंदिया प्रतीक है सारीरिक सौंदरी का इतना ही नहीं है तोचा की सुंदर्ता के लिए मेहंदी बहुत गुणकारी और उपयुक पहर है skin problem में तो चाके जितने भी बिमारियां हैं यदि इसके पत्तों को पीस करके मेहंदी के पत्ते और थोड़े से नीम के पत्ते इसको मिलाइए इसको पीस ही है पीस करके पेस्ट बना करके यदि आप उस जगह पर लेप लगाते हैं तो इससे आपको सोराइसिस हो एकजीमा हो चाहे किसी भी तरह की skin problem हो उसमें इससे बहुत लाब मिलता है इसको आप करिए उससे जहां जलन हो रही है दहा हो रहा हो इससे उसमें शांती मिलती है यह बहुत अच्छा प्रयोग है आप उस प्रयोग को कर सकते हैं इसको पानी में उबाल करके तीन चार ग्राम पत्तों को पानी में उबाल करके यदि उस पत्तों से आप इसको धोते हैं अपनी skin को तो तब ही इस skin अच्छी हो जाती है उसकी जो बिमारी है उसकी जो परेश सब्जी नहीं है यह सिर्फ भोजन का अंग नहीं है आपी तो आज के बाद यह आपके लिए एक और शदी पौधा बन जाएगा इस पौधे का प्यारा सा नाम है करेला हम इसके कुछ और यह गुणों के विश्य में चर्चा करेंगे यह बहुत ही दिव गुणों से परिपू गुणकारी है जिन लोगों को किसी भी तरह से चर्म रोग है चर्म रोगों में क्योंकि यह अत्यंत रख्त सोधक है यह तो करेले का रस या आप सिर्फ करेले के पत्तों का रस दो तीन चमश यह आपनी अमित रुप से सेवन करते हैं तो चर्म रोग के लिए यह अत्यंत ल नर्मल है आपके लीवर फंक्शन ठीक नहीं है उस स्थितिय में भी यहां बहुत ही गुणकारी है बहुत ही अच्छा यहां प्रयोग है यहां एक दिव्य और शदी है निश्चित रुप से करेला करेला सिर्फ एक सबजी मात्र नहीं है करेला कड़वा नहीं है अब आप तोड़े नींग के पत्तियां को पीस करके यही आप उस रस से दिरे-दिरे मालिस करते हैं तो मालिस करने मात्र से भी आपकी जो खुजली है जो चर्मरोग है इस तरह की जो बिमारियां है वो ठीक हो जाती है तो आईए हम जीवन के अंदर चाहे वह देखने में देखो हम इस करे लेकर सेवन को आउशदी की रूप में करते हुए अपने जीवन को निरा मैं करें एक आनन्द मैं करें और देश के अंदर जो बढ़ती हुए व्यादियां हैं बिमारियां हैं अब हम इन व्यादियों और बिमारियों को ठिक करने के लिए दवाईयों की नहीं हम इन जड़ी बुटियों को आउशदी के रूप में, इन साघ सब्जीं को हम अउशदी के रूप में सेवन करके हम बीमारी से मुक्त हूंगे और पूरे देश को रोग मुक्त करने में, इस महा अभयान में, इस युद्ध में, हम सुएम युद्धा बन करके इस जड़ी यह एक अत्यंत आम प्रचलित और प्रदेग वेक्ती भारत वर्ष का वासी इस पौधा को जानता है तो आईए आज हम यह सदा भाहर सदा फूल के जो पौधा है उसके कुछ और शिदिय गुणों के संदर्ब में हम जाने जिनको स्किन प्रॉलम है जिनको किसी भी तरह से फो करके खाने में प्रावलम होती है तो इसको आप यू मसल करके और इसको गोली टाइप बना करके यह सुखा करके इसको पीस करके भी आप इसको सटक जाएं क्योंकि यह बगबगा होता है इससे थोड़ी सी उल्टी सी होनी की सम्हावना सी लगती है परन्तों यह दिरी साप हैं आप देख रहे हो इसके जो यह मुलाइम मुलाइम जो जड़े होती है इस पौधे की यह बहुत एक गुणकारी है इस घोर घने जंगल में हम आए हैं आपके लिए औशदियों के जड़ी बूठियों के बिहद विशद जानकारियों को एक अत्रित करके उस जानकारी को हम चाहते हैं आप तक पहुँचाना आईए आज हम परिचीत होते हैं एक और इस विशाल कायो बिक्ष से इसको बोलते हैं गंभारी हमने बहुत बार इसका बहुत सारे प्रयोग किये हैं आज हम कुछ प्रयोग आपको बताने जा रहे हैं जिनको और्टर के रिया रक्त्पित की सिकायत है जिनके दाफ़ड पर जाते हैं उनके लिए भी यदि गंभारी का फल और मिस्त्री बराबर मात्रा में मिला करके पाउडर बना करके सेवन करते हैं प्रातह सायम तो उससे भरपूर कुलाब मिलेगा और छुट्टी होगी आपको सित्पित जैसी बहानक बिमारी से आपके लिए ये पत्ते भी अतिनत गुणकारी हैं और जिनको किसी भी तरह से जाईया हैं किल मुहा से है या स्किन संबंदी परिशानी है उसमें भी यदि आप इस गंभारी चाल में नीम की चाल मिला करके उबाल करके पीते हैं जैसे आप 5 ग्राम गंभारी व्रिक्ष के चाल को ले लें और 5 ग्राम नीम के पेड़ के चाल को ले लें दोनों चालों को मिला करके 200 ग्राम पानी में उबालें उबाल करके जब रह जाए एक चोथाई चान करके आप पीएं जब आप चान करके पीएंगे तो इस से आपको आपके रक्त सम्मंदी विकारों को पूरा लाब मिलेगा और इससे पेट भी साफ होगा यहां रुद्रबन्ती के माले की एका बहुती दिव्य और दुरलब आउश्यदी है तो आईए इसके जो कुछ अनभूत प्रयोग रुद्रबन्ती क्योंकि बहुती दुरलब पाउदा है तो मैंने यहां भी देखा है कि इसको सिंगल आउश्यदी की रुप में एकल आउश्यदी की रुप में हम यही रुद्रबन्ती का प्रयोग ना करके अपी तो दूसरी बनशदियों के साथ में इसको प्रयोग करते हैं तो भी बहुत लाबकारी है जिन रोगियों को किसी भी तरह से स्किन प्रोलम ठीक नहीं हो रही है वो चाहिए किसी भी तरह की सुराइसिस है, एक्जीमा है, एलर्जी है, इसकिन प्रोलम है उन सवी रोगियों के लिए भी इति कायकल्प को आद के साथ थोड़ी सी रुद्रवंती में दोनों को मिला करके काड़ा बना करके पीते हैं तो उससे पूरा लाब होगा आपके स्किन प्रावलम के लिए बहुती गुंकारी है बहुती लाबकारी है रुद्रवंती का काड़ भी और शदी के रुप में लेते हैं तो आप नमक बिल्कुल ना ले तो ज्यादा अच्छा है और जो अपने इस्किन प्रॉलम के लिए ले रहे हैं तो वो लोग दूद शुद दूद या दूसरी जो चीजे हैं उन सब का सेबन कर सकते हैं जैसे हम लोग काया कल्प कवाथ द जाता है पर इन बनोषदियां के और जो विद्धिवान और शदिय जो गुण हैं जो हमारे संहिकर महात्मानों हजारों वर्ष हजारों हजारों साल से लाखों साल से परमपरागत अधर चाहिक प्रयों करके प्रॉक की जो प्यम्हाद यह उसके उपर हमें जरूर कोज करना चाहिए और संदान करना चाहिए रिश्यों के कृपा से प्रभो's के और आज गुरों के अशिरवा से जो हमें मिला है उसको तो हम प्रयात्रा कर रहे हैं आप तक पहुंचाएं इन्धविजवश्धियों की विश्धा में जो हम आपको ज्य जानकारी दे रहे हैं ऐसा नहीं है कि वही जानकारी ही मैं इस मानता नहीं हूं कि वह अंतियम और वही संपूर्ण है निश्यत रुप से जितनी जानकारी हम आपको दे पा रहे हैं यह काफी काफी जानकारियां हैं परन्तु इसके उपर भी और भी बहुत अनुसंधान की रि पूरा जीवन अलगाना पड़ता है एक एक बनोशिदियों के गुणों को वणन करने के लिए बहुत सारे शास्त्रों का और बहुत सारे संतों का सानिध्य प्राप्त करना पड़ता है तो जो हमने जाना जो हमने सिखा हमने प्रेतने किया है आप तक पहुंचाने का जिससे कि आपका जो ज्यान है, आपका जो नौलेज है, आपकी जो जानकारी है, आपकी जो भी इस संदर्व में जो नौलेज है, हम उसको बढ़ा सकें, उसको अविविर्द्री कर सकें, इस वनुशदिय पौधों की विशे में आपकी अविरूची को जागरित कर सकें आज के अंक में आपने विबिन आशदिय पौधों द्वारा त्वचा रोक, सुराशिश, एक्जीमा, खाज-खुजले, शीत-पित, कुष्ठ रोक और त्वचा में संक्रमन आदी के घरेलू एवं आयुरवेदिक उपचार के विशय में जाना कल फिर हम कुछ और महत्वपूर्ण आशदिय पौधों एवं आयुरवेदिक उपायों के विशय में चर्चा करेंगे जो कि आप के लिए लाभकारी होंगे आवश्यक सूचना डर्शकों आपने परंपुज आचार बालकर्शन जी महराज से त्वचा रोग, सुरायसिष, एक्जीमा, खाजखुजली, शीदपित, कुष्ठ रोग और त्वचा में संक्रमन आदी के घरेलू वा आशदिय पौधों से होने वाले सरल उपायों के वि विधी से दवा का निर्मान करना जन मानस के लिए असंभव है, इसी को ध्यान में रखते हुए पतंजली योगपीट की दिवेफार्मेसी वा पतंजली आयूरवेद द्वारा सामान्य मुल्य पर आयूरवेदिक आउशदियां बनाई जाती हैं, जिने आप सरलता से अपने नज़दी की पतंजली चिकसालयों वो आरोग्य गेंद्रों से प्राप्त कर सकते हैं ध्यान रहे, किसी भी आउशदि का प्रयोग बिना वैदिकिये सलाह के ना करें झाल